Maharashtra में bjp के इन बड़े चेहरों का चुनाव लड़ना तय, pankaja munde को टिकट मिलेगा या नहीं? Maharashtra में bjp के नेतृत्व वाली एनडीए में शामिल एकनाथ शिंदे और अजीत पवार की पार्टी के बीच सीटों पर सहमति बन गई है। सूत्रों ने बताया कि bjp बत्तीस, shivsena बारह और एनसीपी चार सीटों पर चुनाव लड़ सकती है। महिला उम्मीदवारों को इस बार bjp पिछले बार के मुकाबले ज्यादा मौका दे सकती है। nitin gadkari, pankaja munde गोयल के नाम लगभग तय हो गए हैं। प्रदेश अध्यक्ष के चंद्रशेखर बावनकुले को वर्धा लोकसभा सीट से पार्टी मैदान में उतार सकती है। दस से बारह नए चेहरों को पार्टी मौका देगी। सूत्रों की माने तो अमित शाह ने एकनाथ शिंदे और अजीत पवार से कहा, लोकसभा में आप हमें संभालें, विधानसभा में आपको पूरा सहयोग और सम्मान मिलेगा। Maharashtra में एनडीए के बीच सीट शेयरिंग को लेकर लगभग सहमति बन गई है, ऐसा गठबंधन के नेताओं का कहना है। महायुति गठबंधन में एकनाथ शिंदे गुट की shivsena, अजीत पवार की एनसीपी और bjp शामिल हैं। बीते दिनों लोकसभा उम्मीदवारों की दूसरी सूची पर विचार विमर्श के लिए bjp के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने राज्यों की कोर समितियों के साथ व्यक्तिगत बैठकें की। यहां बता दें कि कल अमित शाह दो दिवसीय Maharashtra दौरे पर आए थे। इस दौरान उन्होंने bjp की रैली को संबोधित किया और पार्टी कार्यकर्ताओं से मुलाकात भी की। इसके बाद अमित शाह ने दो बैठकें की। इस बैठक में राज्य के CM Eknath Shinde, deputy CM Devendra Fadnavis और उप मुख्यमंत्री अजीत पवार शामिल हुए थे। इस बैठक में आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर भी चर्चा की गई थी। वहीं जलगांव में मंच से अमित शाह ने परिवारवाद को लेकर उद्धव ठाकरे, शरद पवार और सुप्रिया सुले पर भी निशाना साधा था।